नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुम्भ राशि वालों, बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है। बुध अभी तक मीन राशि में थे, लेकिन अब मंगल की राशि मेष राशि में प्रवेश करेंगे 16 अप्रैल और यहाँ पर 1 मई तक रहेंगे। मेष राशि में सूर्य 14 अप्रैल को आ चुके हैं और 10 अप्रैल को शुक्र भी आ चुके हैं। अब जब बुध जाएंगे तो सूर्य और बुध मिलकर बुधादित्य योग बनाएंगे और शुक्र बुध मिलकर लक्ष्मी नारायण योग बनाएंगे। लेकिन आप कुम्भ वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम यही आपसे चर्चा करेंगे। देखिए, ग्रहों में युवराज कहे जाने वाले बुध का ये परिवर्तन, क्योंकि ये अभी तक आ, मीन अपने मीन राशि में थे जो कि नीच राशि है, अब यहाँ से निकलकर जैसे ही मेष राशि में जाएंगे तो यकीनन आपके जीवन में जो कुम्भ वाले हैं बहुत बड़ी राहत की बात होगी। तो ऐसे में देखिए, आपके तृतीय भाव, जिसको हम पराक्रम का भाव कहते हैं, यहाँ पर आएंगे और बुध आपके स्वभाव में सॉफ्टनेस लाएंगे, आपकी वाणी को और ज़्यादा खूबसूरत बनाएंगे और कठिन से कठिन हालातों को भी आप आसानी से नियंत्रित कर पाएंगे वाणी के बदौलत। आपका साहस पराक्रम भी बढ़ाएंगे। इस समय जो भी आप निर्णय लेंगे वो यकीनन हर कोई सराहेगा। धर्म कार्य करते नजर आएंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा। इसमें लंबी दूरी की यात्रा के योग भी बन रहे हैं और अगर आप विदेश में रहना चाहते हैं, विदेशी नागरिकता चाहते हैं तो प्रयास कीजिए, सफलता मिलेगी। लेकिन अपनों के साथ, घर के बड़े बुजुर्गों के साथ, भाइयों के साथ रिश्तों को बेहतर बनाए रखें, मतभेद ना होने दें। तो तीसरे भाव में आ रहे हैं और बुध यहाँ पर मजबूत होंगे। कम्युनिकेशन स्किल्स से आपको अच्छे लाभ देगा। अब आपकी कुंडली में पांचवें और आठवें भाव के स्वामी हैं और तीसरे भाव में आ रहे हैं तो इस स्वभाव में बदलाव आएगा। सोचने समझने की शक्ति अद्भुत हो जाएगी। अब तीसरा भाव प्रयासों का भाव भी होता है, तो आप मेहनत करते रहिए, एक सकारात्मक दिशा आपको मिलेगी, संपर्क बढ़ेंगे और कुम्भ वालों आप और अधिक आपके स्वभाव में पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। वैसे इस गोचर से क्या होगा, इस समय लंबी दूरी की यात्रा के योग तो बनते हैं, लेकिन संभव हो तो यात्रा से बचिएगा। लेकिन आपको संचार के माध्यम से लाभ होगा, यानी इंटरनेट के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक वगैरह चीज़ आप लेना चाहते हैं तो इसमें ले सकते हैं। पंचम भाव का स्वामी बुध हैं तो एकादश भाव में मौजूद होते हुए यहाँ पर देखिए क्या होगा ना, दाम्पत्य जीवन में खुशियां हैं क्योंकि संतान को कोई बड़ी सफलता भी मिलेगी। हालांकि भाई बहनों के साथ समय लिए कुछ थोड़ा सा कठिनाई रहेगा, लेकिन उसके साथ रिश्तों को बनाए रखें और पूरी ईमानदारी से रिश्तों को निभाइएगा। वैसे आपके प्रेम जीवन के लिए ये वक्त बढ़िया है क्योंकि रिश्तों को एक नई दिशा में आप ले जा पाएंगे। अब चूंकि शौक और कला से संबंध रखता है आपका तीसरा भाव, तो ऐसे में नृत्य, संगीत, लेखन वगैरह में भी आप अपना समय व्यतीत कर सकते हैं। जीवन में सकारात्मक बदलाव आएगा और आप हर जगह अपने आप को बेहतर तरीके से रख पाएंगे। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए? एक तो इस समय आप बुधवार के दिन गणेश जी को हरा दूर्वा अर्पित करें, संभव हो तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें तो आपको, आपके लिए पॉजिटिव रिजल्ट और बढ़ जाएंगे। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।